नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए आपका सिलेबस कंप्लीट करवाया जा रहा है। और इसमें आप देखिए, अगर आप लोग स्टेट PCS और सिविल सर्विस की तैयारी करना चाहते हैं या करना शुरू कर दिया आप लोगों ने, तो कम से कम आप लोगों को अपना एग्जाम का जो भी पाठ्यक्रम है, जो भी सिलेबस है, उसे भी देख लेना चाहिए और कम से कम अपनी परीक्षाओं के चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर देख लेना चाहिए। उसके बाद अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT को भी पढ़ सकते हैं। और याद रखिए, बेस बनाने के लिए, बेस मजबूत करने के लिए आपको इन क्लासों को ज़रूर देखना चाहिए। और मुझे लगता है कि आपका प्रीलिम्स के पॉइंट व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण ये सभी क्लासें आपकी रहने वाली हैं। इसमें हम लोगों ने सबसे पहले आपका इतिहास कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ और इसमें आप देखेंगे प्राचीन भारत का इतिहास हम लोग देख रहे हैं। इसमें आपने देखा होगा कि पिछली क्लास में हम लोगों ने ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल के बारे में विस्तार से बात की हुई थी। आज हम लोग छठी सदी ईसा पूर्व के धार्मिक आंदोलन जैन धर्म, खासकर बौद्ध धर्म के बारे में हम लोग बात करेंगे। और अगर आप लोग पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म से हर साल आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मुझे लगता है कि प्रीलिम्स के लिए इस प्लेलिस्ट सूची को आप लोग जरूर कवर कर लीजिएगा। इसका नाम क्या रखा गया है? UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। ठीक है, तो इस प्लेलिस्ट सूची को जरूर आपको याद रखना है। चलिए हम लोग छठी सदी ईसा पूर्व के जो धार्मिक आंदोलन रहे हैं उन पर एक एक करके बात करते हैं और खासकर जैन और बौद्ध धर्म जरूर याद रखिएगा। ईसा पूर्व छठी सदी के उत्तरार्ध में मध्य गंगा के मैदान मैदानों में अनेक धार्मिक संप्रदायों का उदय होता है और इस युग में करीब बासठ संप्रदायों की जानकारी मिलती है। दरअसल यह काल वैदिक चिंतन का युग माना जाता था। इस युग में आप देखेंगे पाइथागोरस ईरान में, जरथुष्ट्र चीन में और कन्फ्यूशियस और लाओत्से तथा भारत, ठीक है, ये चाइना में आपको, भारत में बुद्ध और महावीर आपको सर्वाधिक प्रसिद्ध देखने को मिलेंगे। और इन सभी धार्मिक संप्रदायों का विरोध पुरानी धार्मिक व्यवस्था के विरोध विरोध था। यानी कि कहने का मतलब है कि जो नए ये धार्मिक संप्रदाय थे, इनका विरोध जो पुरानी धार्मिक व्यवस्था थी ना, उसका विरोध करना था। आप देखिए कि किसी ने कहा कि वो बलि दी जाएगी, जानवरों को काटा जाएगा या और किसी तरह का भेदभाव किया जाएगा, तो इन लोगों ने उसका विरोध किया, पुरानी पद्धति जो भी व्यवस्था थी धार्मिक की।
एक दृष्टि से अलग देखा जाए तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व के ऐसे धर्म सुधार आंदोलन की पृष्ठभूमि उत्तर वैदिक काल के अंत तक तैयार हो चुकी थी और इन पेशों के उद्भव का यथार्थ कारण था पूर्वोत्तर भारत में नई कृषि मूलक अर्थव्यवस्था का विस्तार होना। तत्कालीन सामाजिक दोष के वातावरण, आर्थिक क्षेत्र में हुए परिवर्तनों और आडंबर और यज्ञबलि प्रधान धार्मिक मान्यताओं में ने सुधार आंदोलन की भूमिका तैयार की थी और धार्मिक प्रतिरोध की प्रक्रिया उपनिषद के चिंतन में ही दिखाई देने लगी थी। उपनिषद में यज्ञ की तुलना टूटे नाव से की जाने लगी थी। पशु बलि और कर्मकांडों की निरर्थकता बता, बताते हुए ज्ञान मार्ग और सवर्ण परंपरा की निवृत्ति मार्गी संन्यास प्रधान चिंतन को श्रेष्ठ बताया गया था इस समय। और बौद्धों के अगर, अगर हम लोग बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अगर बात करें तो इस समय बासठ संप्रदायों का अस्तित्व आया और इसमें से कुछ स्पष्टता स्पष्टता भौतिकवादी थे। कैसे थे? भौतिकवादी थे। इन संप्रदायों में आप देखिए, इनके संपादक देख लीजिए इनके, तो इसमें आप देखेंगे नीति नेतिवादी, भाग्यवादी, अक्रिय अक्रियवादी। इसके अगर संस्थापक की बात करें तो मक्खली पुत्र गोसाल, नितांत भौतिकवादी और या फिर उच्छेदवादी ये अजीत केस कमिलिन, और इसमें देखेंगे नित्यवादी या शाश्वतवादी पकुद कच्चायन, और आप देखेंगे घोर अक्रियवादी पूरन कश्यप। फिर आप देखेंगे अनिश्चयवादी या फिर संदेहवादी, इसमें देखेंगे संजय विठल विठलीपुत्र, महावीर का नाम निगंठ नाथपुत्र, महावीर का नाम भी है निगंठ नाथपुत्र, तो इन्हें याद रखिएगा। और इन प्रवर्तकों ने युगीन समस्याओं के विरुद्ध प्रतिक्रिया दिखाई। यज्ञ भी तथापि और इस इनके द्वारा किया गया समाधान व्यवहारिक नहीं होने की वजह से इन्हें व्यापक सामाजिक स्वीकृति प्राप्त नहीं हो सकी और विरोधी पंथों ने पंथों में जैन धर्म और बौद्ध धर्म सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हुए। आप देखिए कि एक तरह से आप समझिए कि नई पद्धति हो रही है अब लागू, और इसमें समझाया जा रहा है बौद्ध धर्म में, जैन धर्म में। सबसे पहले जैन धर्म को देखिए आप लोग। जैन धर्म अनुश्रुतियों के अनुसार जैन धर्म की उत्पत्ति एवं विकास के लिए 24 तीर्थकर उत्तरदायी थे। आप लोगों ने तीर्थकर तीर्थकरों के बारे में सुना होगा ना। इस मत के अनुसार जैन धर्म का एक शाश्वत धर्म है जिसका पुनर्स्थापना तीर्थकर ऋषभ देव द्वारा की गई थी और इसके तेईसवें तीर्थकर आप सभी जानते हैं कि पार्श्वनाथ थे और भगवान महावीर अंतिम और चौबीस कर तीर्थकर माने गए हैं। पार्श्वनाथ का काला काल महावीर से 250 ईसा पूर्व माना जाता है पहले का, और इनके अनुयायियों को निर्ग्रंथ कहा जाता था। जैकोबी के अनुसार पार्श्वनाथ ने अपने अनुयायियों को आचार संहिता प्रदान की थी। पार्श्वनाथ ने चार महाव्रतों के का प्रतिपादन भी किया था। इसमें सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, अस्तेय। महावीर ने इसमें केवल ब्रह्मचर्य का समावेश किया। तो आप सोच रहे हैं कि सत्य बोलना, अहिंसा यानी कि हिंसा ना करना, आप रह गए मतलब आप सोचिए घर संपत्ति ना लेना, समझ रहे हैं आप लोग। तो ये सभी जैन तीर्थकरों के प्रतीक हो गए, कुछ इन्हें भी याद रखिए। ऋषभ देव या आदिनाथ ने, इनका प्रतीक था वृषभ, पार्श्वनाथ का था सरफण और महावीर का था सिंह। ठीक है, जैन धर्म के अन्य नाम है कुरोचक, यापनीय, श्वेतपर, निर्ग्रंथ। ये जैन धर्म के अन्य नाम हो गए। पार्श्वनाथ के बारे में एक सामान्य जानकारी याद रखिएगा। तेईसवें तीर्थकर थे। इनके पिता का नाम अश्वसेन था, माता का नाम वामा, कौशल कौशल कौशस्थल के राजा नरवर्मन की पुत्री थी ये। पत्नी का नाम प्रभावती था। अन्य नाम इनका पुरुषा पुरुषाद नियम था। समय इनका लगभग ईसा पूर्व आठवीं शताब्दी के बीच। ज्ञान प्राप्ति इन्हें सम्मेद पर्वत पर हुई थी। शिक्षा महाभारत की बात करें तो सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह इनकी, तो ये भी याद रखिएगा। वहीं अगर हम लोग महावीर की बात करें तो महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान था। क्या था? वर्धमान था। और इसमें आप देखेंगे जैन अनुश्रुतियों से पता चलता है कि महावीर स्वामी पहले ब्राह्मण कुल में ऋषभ दत्त की पत्नी देवनुन देवनंदा के गर्भ के बाद में इंद्र ने इन्हें तिसला के गर्भ में प्रतिस्थापित कर दिया था। आप समझ रहे हैं, पहले ब्राह्मण कुल में एक तरह से आप सोचिए कि जो ऋषभ दत्त इनकी पत्नी देवनुंदा के गर्भ में थे, लेकिन इंद्र ने, इंद्र भगवान ने इन्हें तिसला के गर्भ में प्रतिस्थापित कर दिया था। इनकी पुत्री अनुजा का विवाह इनकी बहन सुदर्शना के पुत्र जमाली से हो गया था और पिता की मृत्यु के बाद राजा बने बड़े भाई नंदीवर्धन से अनुमति लेकर तीस वर्ष की अवस्था में तपस्या कर कर घर से निकल, तपस्या के लिए घर से निकल गए। और जैन ग्रंथ आचार आचार आचरंग आचारंग सूत्र में उनकी कठोर तपस्या का वर्णन है। नालंदा में इनकी भेंट मक्खलीपुत्र गोसाल नामक सन्यासी से हुई। बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद आप देखेंगे वैशाख वैशाख मास के दसवें दिन इन्हें दसवें दिन जरम्भी ग्राम के समीप रिजु पालिका नदी तट पर एक साल वृक्ष के नीचे उन्हें केवल यानी कि ज्ञान प्राप्त हुआ और अपनी साधना में अटल रहने और अतुल पराक्रम दिखाने के कारण उन्हें महावीर कहा जाने लगा। और एक बात आप सोच सोचिए, बुद्ध भगवान हो या महावीर भगवान हो, इन्होंने आप सोचिए कि पूरा जीवन अपना जिया है। आप सोचिए कि इन्होंने अपना एक तरह से गृहस्थ जीवन भी देखा है, तब मुझे लगता है कि इन्होंने समझ में आ गया होगा कि क्या है, तभी आप जाकर देखते हैं कि ये संत बन जाते हैं।
और ये तपस्या करने लगते हैं, इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है। इसके प्रथम शिष्य जमाली जमाता जमाली बने और वैशाली के राजा चेटक चेटक मामा चंपा नरेश दधी वाहन, उनकी पुत्री चंदना, इनकी प्रथम भिक्षुणी आदि इनके शिष्य बने। समकालीन शासकों बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन और चंड प्रद्योत की आस्था जैन धर्म में थी। और महावीर स्वामी के बारे में एक जानकारी सामने रख लीजिए। इनके जन्म की बात हो तो 540 ईसा पूर्व वैशाली के निकट कुंड ग्राम में हुआ था। पिता का नाम सिद्धार्थ ज्ञातक क्षत्रियों के प्रधान थे। माता तिसला अथवा विदेह दत्ता। पत्नी की बात करें तो यशोदा। पुत्री का नाम अनुज्ञा, अनुज्ञा या फिर प्रियदर्शिना। ज्ञान प्राप्ति ने जरम्बिक ग्राम के पास रिजुपालिका नदी तट पर साल वृक्ष के नीचे हुई थी। प्रथम उपदेश की बात आए तो राजगृह की विपुल चल पहाड़ी पर इन्होंने प्रथम उपदेश दिया था। इनकी डेथ की बात हो, मृत्यु की बात हो तो छह सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी में इनकी डेथ हो गई थी, मौत हो गई थी। जैन धर्म की शिक्षाओं और सिद्धांत की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे जैन धर्म मुख्यतः सांसारिक बंधनों से छुटकारा पाने के उपाय बताते हैं कि संसार में से यहाँ कुछ नहीं है, समझ रहे हैं आप लोग, मोह, सब मोह माया है। जैन धर्म के अनुसार मोक्ष के लिए कर्मकांडीय अनुष्ठान की आवश्यकता नहीं है और यह त्रिरत्नों से प्राप्त किया जा सकता है। अब मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आपने देखा है कि पहले आप लोगों ने ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल में आप देखिए बड़ा कर्मकांडीय अनुष्ठान, आपको ये विधि विधान करना होगा, ये यज्ञ करवाना होगा, ये बलि देनी होगी। इस तरह से आपने देखा होगा कि आपका क्या होगा, मोक्ष होगा, आपको भगवान की प्राप्ति होगी या स्वर्ग मिलेगा। इस तरह की मान्यता स्थापित की गई थी उस समय। आप सोचिए कि इन्होंने जैन धर्म ने ये पूरा पूरी तरह से अस्वीकार कर दिया कि इस तरह का कोई कर्मकांडीय की जरूरत ही नहीं है, बलि देने की जरूरत ही नहीं है। यह त्रिरत्नों से प्राप्त किया जा सकता है, सम्यक ज्ञान, सम्यक ध्यान और सम्यक आचरण। ये कई बार पूछ लेता है कि जैन धर्म की त्रिरत्न कौन कौन से हैं, सम्यक ज्ञान, सम्यक स्थान, सम्यक ध्यान और सम्यक आचरण। ठीक है, ज्ञान के तीन स्रोत हैं, प्रत्यक्ष, अनुमान और तीर्थ करों के वचन। और इनके आचरण पर सर्वाधिक बल दिया गया है। इस संबंध में पंच महाव्रतों के पालन का विधान भी बताया गया है। तो इसमें अगर आप देखना चाहें ना तो क्या करोगे, देखिए ये है पंच महाव्रत। अहिंसा सबसे पहले सर्वाधिक कठोर सिद्धांत है। मन, वचन तथा कर्म से किसी के प्रति असंगत व्यवहार हिंसा है। और आप देखिए हिंसा आजकल तो आप देखिए कि हिंसा ही पर ही सब कुछ चल रहा है हमारे देश में, तो अहिंसा की बात की गई है। और आप सोचिए जो महात्मा गांधी ने, आप समझ रहे हैं, आजादी के समय बात की, वो आप सोचिए कि महावीर स्वामी ने बहुत पहले ही अहिंसा की बात कर ली थी। ठीक है, सत्य, सदा सत्य एवं मधुर बोलो। आप सोचिए कि महावीर स्वामी ने यह भी पहले ही बता दिया।
अस्तेय, बिना अनुमति के किसी की वस्तु को ग्रहण ना करना, अपरिग्रह, धन संग्रह ना करना, ब्रह्मचर्य, नारी से सत्संग ना करना महावीर द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है। और प्रथम चार आपके पार्श्वनाथ ने दिए थे, इन चारों को याद रखिए। और पांचवा महावीर स्वामी के द्वारा जोड़ा गया जो चौबीसवें जैन तीर्थकर थे। अणुव्रत, गृहस्थ जीवन व्यतीत करने वाले जैनियों के लिए भी इन्हें इन्हीं व्रतों की व्यवस्था की गई है, किंतु इनकी कठोरता में पर्याप्त कमी की गई है, इसलिए इन्हें अणुव्रत कहा गया है। यानी कि कहने का मतलब है कि आप सोचिए कि जो गृहस्थ जीवन जी रहे हैं, आप समझ रहे हैं, उन्हें कुछ छूट दे दी गई कि आप इसे कम मानिए, ठीक है। जैन धर्म धर्मानुसार यह संसार छह द्रवों, जीव, पुद्गल, भौतिक तथ्य, धर्म, अधर्म, आकाश और काल से बना हुआ है यह संसार। जैन धर्म में अनेक प्रकार से ज्ञान को परिभाषित किया गया है। मति इंद्रिय ज्ञान, श्रुति श्रवण ज्ञान, अवधि द्रव्य ज्ञान, मन पर्या पर्याय, ये आप देखेंगे अन्य व्यक्ति के मन की बात जान लेना, केवल पूर्ण ज्ञान आप देखेंगे। जैन धर्म में देवताओं के अस्तित्व को स्वीकार किया गया है, परंतु उनका स्थान जिन के नीचे रखा गया है। साथ ही आप देखेंगे सृष्टिकर्ता के रूप में ईश्वर को स्वीकार नहीं किया गया है। और यह धर्म वर्ण व्यवस्था की निंदा करता है। यह धर्म पुनर्जन्म तथा कर्मवाद में विश्वास नहीं करता है। अहिंसा पर विशेष बल देता है। कृषि एवं युद्ध दोनों का निषेध करता है। आप सोचिए कि लोग इसलिए इसकी तरफ झुके, आप समझ रहे हैं ये। आप सोचिए इसके लिए इन्होंने कहा है कि जो सृष्टि है इसका ईश्वर ने इसका खोज करता है, अब करता नहीं रहा है, इसने नहीं बनाई हुई है, ठीक है। और धर्म वर्ण व्यवस्था की निंदा इसने नहीं की। और एक बात और याद रखिए, यह धर्म पुनर्जन्म और कर्मवाद में विश्वास भी नहीं करता है, अहिंसा पर विशेष बल देता है, कृषि युद्ध दोनों को निषेध भी करता है। काया क्लेश संलेखना, जैन धर्म में काया क्लेश क्लेश पर अत्यधिक बल दिया गया है। इसके अंतर्गत उपवास द्वारा आत्महत्या का विधान है। यह पद्धति संलेखना एवं निषिद्ध कहलाती है। और जैन अनुश्रुति के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवणबेलगोला में इसी पद्धति से प्राण त्यागे थे। तो आप सभी जानते हैं कि एक तरह से सब कुछ छोड़ देना, खाना पीना और प्राण त्याग देना। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में आगे आप लोग पढ़ेंगे तो उसने इसी विधि से त्यागा था अपना प्राण उपवास द्वारा। जो आप लोग उपवास एक दिन का रखते हैं, इसे हमेशा के लिए रखने पर ही आप देखेंगे एक तरह से ऊपर चला जाएंगे। जैन दर्शन की बात करें तो जैन दर्शन के अनुसार संसार का वास्तविक कारण ईश्वर नहीं है। संसार वास्तविक और सत्य है और अनेक चक्रों में चक्रों में बटा हुआ है और प्रत्येक चक्र की दो अवधियां हैं। उत्तर उत्सर्पिकी अर्थात विकास की अवधि और अवसर्पिकी अर्थात ह्रास की अवधि। प्रत्येक चक्र में 24 तीर्थकर सहित तिरसठ सलाका पुरुष महान पुरुष निवास करते हैं और जैन धर्म के अनुसार प्रत्येक जीव में दो तत्व सदैव विद्यमान रहते हैं, एक आत्मा, दूसरा इसे घेरने वाला भौतिक तत्व। जीव का परम लक्ष्य आत्मा को भौतिक तत्वों से पृथक करना होता है। और जैन धर्म के अनुसार अज्ञानता के कारण कर्म जीव की ओर आकर्षित होने लगता है, इसे आश्रव कहते हैं। और कर्म का जीव के साथ संयुक्त हो जाना बंधन कहलाता है। और त्रिरत्नों के अनुसार अनुसरण से कर्मों का जीव की ओर बहाव रुक जाता है, जिसे संवर कहते हैं। और इसके बाद पहले से व्याप्त कर्म समाप्त होने लगते हैं और इस अवस्था को निर्जरा निर्जरा कहते हैं। कर्म फल के फल पूर्ण रूप से समाप्त होने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है और मोक्ष के पश्चात जीव आवागमन के चक्र से छुटकारा पा लेता है और तथा वह अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर, अनंत सुख की प्राप्ति कर लेता है। जैन ग्रंथों में इसे अनंत चतुन कहते हैं। एक बात तो मुझे लगता है कि आप लोग भी जानते हैं। देखिए, आदमी कहता है कि पैसे से उसे खुशी आ गई, वो बड़ा संतुष्ट है, ऐसा है, खुश है, वैसा है। ऐसा बिल्कुल मत मानिए। देखिए, जब तक व्यक्ति परिवार से जुड़ा रहता है उसे टेंशन एक दूसरे की बनी ही रहती है, चाहे कितना भी पैसा हो। आप देखिए, तबीयत खराब, ये खराब, वो खराब, इसकी टेंशन, उसकी टेंशन। या तो आदमी को शांति तभी मिलती है या वो मर चुका होता है, सांसें रुक जाती हैं, या आप सोचिए कि शांति तभी मिलती है वो घर परिवार को त्याग देता है। ये हकीकत है दुनिया की, ठीक है। और शायद आज के समय में ऐसा त्याग पाना बड़ा मुश्किल होता है, आप सभी जानते हैं। साम्यवाद अथवा अनेकांतवाद या सत्यभंगी भंगी ज्ञान। जैनियों ने परम तत्व की व्याख्या के लिए सप्तभंग न्याय की कल्पना की है। इसके अनुसार दृष्टिकोण की भिन्नता के कारण हर ज्ञान सात विभिन्न स्वरूप में व्यक्त किया जा सकता है। जैन धर्म के विभिन्न संप्रदाय श्वेतांबर, पुजेरा या डेरावासी, इसमें आप देखेंगे डूडिया या स्थानकवासी, दिगंबर, वीसपंथी, वीसपंथी, तेरापंथी, समयापंथी या आप देखेंगे तारणपंथी। तो ये श्वेतांबर आप देखिए आगे चल के श्वेतांबर दिगंबर में जैन धर्म बट जाता है। इसकी एक कहानी है। देखिए, चंद्रगुप्त के समय कहते हैं कि मगध में अकाल पड़ता है और जैन संप्रदाय प्रमुख भद्रबाहु अपने अनुयायियों के साथ दक्षिण भारत चले जाते हैं और स्थूल भद्र अनुयायी सहित मगध में ही रुक जाते हैं। उन्होंने श्वेत वस्त्र धारण कर लिया और प्रारंभ कर दिया, इसी कारण उन्हें श्वेतांबर कहते हैं। और जो भद्रबाहु के अनुयायी थे ना, इन्हें दिगंबर कहते हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय मगध में अकाल पड़ता है तो जैन संप्रदाय उसी समय दो भागों में बट गया था। एक तो आप देखेंगे भद्रबाहु अपने अनुयायियों के साथ दक्षिण भारत चले जाते हैं और जो स्थूल भद्र थे ये अपने अनुयायियों के साथ मगध में ही रुके रहते हैं। उन्होंने वस्त्र पहनने शुरू कर दिए, श्वेत वस्त्र, इसीलिए आप देखते हैं उन्हें श्वेतांबर कहते हैं और भद्रबाहु के जो अनुयायी थे उन्हें दिगंबर कहते हैं। ठीक है, वो कपड़े नहीं पहनते हैं।
जैन सभाएं भी हुई हैं, संगति जिसे आप लोग कहते हैं संगति। तो इनका प्रथम अगर जैन सभा की बात करें तो ये चतुर्थ शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी। स्थान था पाटलिपुत्र। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है आपसे इनसे। अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। इसमें कार्य हुआ था जैन धर्म के बारह अंगों का संकलन, जैन धर्म का श्वेतांबर दिगंबर में विभाजन, गिरनार श्वेतांबर का केंद्र बन गया था। क्रम की बात करें तो द्वितीय जैन सभा आप देखेंगे कि ये 512 ईस्वी में हुई और ये हुई थी बल्लभी में। इसके अध्यक्ष थे देवर्धि क्षमा श्रवण और इसके कार्य जैन संहिताओं बारह अंग, बारह उपांग, दस पिकीर्ण पिकीर्ण, छह छेद सूत्र, चार मूल सूत्र और अनुयोग सूत्र का संकलन हुआ था इसमें दूसरी जैन सभा में। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। जैन ग्रंथ की बात कर लीजिए, इन्हें भी याद रखिए जैन ग्रंथों को। नाया धम्म कहा, इसमें महावीर स्वामी की शिक्षाएं संग्रहित है। नाया धम्म कहा। कल्प सूत्र, इसमें इसमें भद्रबाहु द्वारा रचित महत्वपूर्ण ग्रंथ है। परिशिष्ट पर परवन, इसमें प्राकृत अपभ्रंश में हेमचंद द्वारा रचित है। भगवती सूत्र उल्लेख सोलह महाजनपदों और सभी जैन तीर्थकरों का उल्लेख है। अनुयोगदार और नंदी सूत्र जैनियों का विश्वकोश है। और बौद्ध धर्म की बात करें तो देखिए बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध का जन्म नेपाल की तराई स्थित कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी नामक आम्रकुंज में हुआ और जन्म के सातवें दिन माता के देहांत के पश्चात इनका पालन पोषण मौसी प्रजाति प्रजापति गौतमी ने किया और सोलह वर्ष की अवस्था में इनका विवाह हुआ और इनके पुत्र का नाम राहुल था। और संसारिक समस्याओं से विठित होकर इन्होंने सिद्धार्थ ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग गृह त्याग दिया और इस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। और सात वर्ष तक ज्ञान की खोज में इधर उधर भटकते रहे। सर्वप्रथम वैशाली के समीप अलार कलाम नामक सन्यासी के आश्रम गए और इसके उपरांत उरुवेला बोध गया के लिए प्रस्थान किया और जहां उन्होंने कौंडिन्य आदि पांच साधक मिले और इनके साथ छह वर्ष तक की तपस्या के बाद भी इन्हें ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ है। तो आप समझिए कि बौद्ध उर्वेला से गया पहुंचे, वहां एक पीपल के वृक्ष के नीचे समाधि लगाई और आठवें दिन उन्हें ज्ञान प्राप्ति हुई और वे बौद्ध कहलाए। बौद्ध गया में तपस्सु और भल्लिक को बौद्ध धर्म का प्रथम अनुयायी बनाया और यहाँ वहां से सारनाथ आए और अपना प्रथम उपदेश उन्हें पांच साधकों को दिया। उन्होंने बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए। इन्हीं में बौद्ध धर्म में भी देखिए, भगवान बुद्ध को भी देखिए आप लोग, आप देखते हैं कि ये शादी करते हैं, उसके बाद आप सोचिए कि गृहस्थ जीवन जीते हैं, इन्हें समझ में आ जाता है कि कुछ नहीं रखा है। इसके बाद आप देखिए त्याग देते हैं घर को। तो गह गृह त्याग की घटना को महानी महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। ठीक है, और इन्हें अगर आपसे पूछे कि इन्हें कहाँ ज्ञान प्राप्त हुआ था तो बौद्ध गया में आठवें दिन।
गया में। और एक गया जाओ तो कभी देखना जरूर, मुझे भी बताना। सुनते हैं कि वहाँ एक वृक्ष लगा हुआ है। बुद्ध के बुद्ध के प्रधान शिष्य उपाली व आनंद थे। सारनाथ में ही बौद्ध संघ की स्थापना हुई। महात्मा बुद्ध अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में हिरण्यवती नदी तट पर स्थित कुशीनारा पहुंचे, जहां चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में उनकी डेथ हो गई थी। और गौतम बुद्ध के बारे में एक सामान्य जानकारी यहाँ दी गई है, इन्हें भी याद रखिए। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी कपिलवस्तु के निकट नेपाल की तराई में इनका जन्म होता है। बचपन का नाम इनका सिद्धार्थ था। गौतीय अभियान अभिधान गौतम। इनके पिता का नाम शुद्धोधन, कपिलवस्तु के शाक्यगढ़ के प्रधान थे। माता का नाम माया देवी अथवा महामाया, कौलिल कौलीय गणराज्य की कन, की कन्या थी। पालन पोषण मौसी महाप्रजा पति गौतमी करती हैं। पत्नी का नाम यशोधरा था, शाक्यकुल की कन्या थी। गोपा बिम्बा भद्र कच्छा इनका नाम रहा। ज्ञान प्राप्ति ने बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे वैशाख पूर्णिमा के दिन निरंजना नदी के तट पर हुआ था। वैशाख पूर्णिमा आप जानते हैं ना। प्रथम उपदेश की बात हो धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं जिसे, सारनाथ या ऋषि पतन या फिर आप देखिए मृगदाव में इन्होंने दिया था। मृत्यु महापरिनिर्माण, मृत्यु के बौद्ध धर्म में क्या कहते हैं, महापरिनिर्माण की प्राप्ति हो गई। आठ सौ तिरासी माफ करिए चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर में हुआ था, अस्सी साल की उम्र में। कितने? अस्सी साल की उम्र में, ठीक है। और बौद्ध धर्म की शिक्षाओं की बात करें तो बौद्ध धर्म में त्रिरत्न बुद्ध धम्म संघ की बात की गई है। तो बुद्ध धर्म के त्रिरत्न को याद रखिए, बुद्ध धम्म संघ। बौद्ध धर्म की मूलाधार चार आर्य सत्य हैं, दुख, दुख संप्रदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी पितिपदा, दुख निवारण मार्ग, अर्थात अष्टम अष्टांगिक मार्ग की बात की गई है। और दुख को हरने वाला तथा तृष्णा का नाश करने वाले अष्टांगिक मार्ग के आठ अंग हैं, जिन्हें मध्यम प्रतिपदा अर्थात मध्यम मार्ग भी कहते हैं। अष्टांगिक मार्ग के तीन मुख्य कारण भाग हैं, प्रज्ञा ज्ञान, शील, समाधि। और इन तीन प्रमुख भागों के अंतर्गत जिन आठ उपायों की प्रस्तावना की गई वे निम्न है: सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक दर्शन, सम्यक अजीव, सम्यक व्यायाम और सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। तो इन्हें भी याद रखिए, आठ इनके क्या हैं, उपाय हैं, तो इन्हें भी याद रखिएगा। अष्टांगिक मार्ग को भिक्षुओं का कल्याण मित्र भी कहा जाता है। बुद्ध धर्म के अनुसार मनुष्य के जीवन का परम लक्ष्य निर्वाण प्राप्ति है। निर्वाण का अर्थ होता है कि दीपक को बुझ जाना, अर्थात जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाना, यानी कि ऊपर चले जाना। यह निर्वाण किसी जन्म से प्राप्त हो सकता है, किंतु महापरिनिर्वाण मृत्यु के बाद ही संभव है। बुद्ध ने दस सीलों के अनुसरण को नैतिक जीवन का आधार बताया और जिस प्रकार दुख समुदाय का कारण जन्म है, तो उसी तरह जन्म का कारण अज्ञानता का चक्र है, और इस अज्ञान रूपी चक्र को प्रतीत समुत्पाद कहा जाता है।
और आप देखेंगे कि इसमें बौद्ध धर्म मूलतः अनिश्वरवादी है। वास्तव में बुद्ध ने ईश्वर के स्थान पर मानव प्रतिष्ठा पर ही बल दिया। बौद्ध धर्म अनात्मवादी भी है, इसमें आत्मा की परिकल्पना नहीं की गई है। यह पुनर्जन्म में विश्वास करता है, जरूर याद रखिएगा। बुद्ध धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करता है कि जन्म होता है मरने के बाद पुनर्जन्म। अनात्मवाद को नैरात्मवाद भी कहा जाता है। बौद्ध धर्म में वर्ण व्यवस्था और जाति प्रथा का विरोध किया गया है। बौद्ध संघ का दरवाजा हर जातियों के लिए खुला था, स्त्रियों को भी संघ में प्रवेश का अधिकार था और इन्होंने किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया। बौद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक हो गए, ये घटना हो गई, चिन्ह प्रतीक, जन्म, कमल, वासाण, गहत्रयाग, घोड़ा, ज्ञान, पीपल, बौद्ध वृक्ष के निर्माण पदचिन्ह और मृत्यु आप देखेंगे तो स्तूप, क्या स्तूप, सही है। बौद्धों के लिए महीने के चार दिन अमावस्या, पूर्णिमा और दो चतुर्थ दिवस उपवा, उपवा, उपवास के लिए के दिन होते हैं। बौद्धों का सबसे प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण त्यौहार वैशाख पूर्णिमा होती है, जिस दिन पूर्णिमा बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जानते हैं। और बौद्ध धर्म में बुद्ध पूर्णिमा के दिन इसलिए महत्व है क्योंकि इसी दिन महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी और इसी दिन कहते हैं कि इनका जन्म भी हुआ था। महात्मा बुद्ध से जुड़े आठ स्थान लुम्बिनी, गया, सारनाथ, कुशीनगर, श्रावस्ती, संकीसा और आप देखेंगे राजगृह, वैशाली को बौद्ध ग्रंथों के अष्ट महास्थान के नाम से जानते हैं। इन आठ स्थानों को जरूर याद रखिएगा, ठीक है। कौन कौन से आठ स्थान जुड़े हुए हैं महात्मा बुद्ध से? लुम्बिनी, गया, सारनाथ, कुशीनगर और आप देखेंगे कि आपका कुशीनगर, श्रावस्ती, संकिसा, राजगृह, वैशाली को बौद्ध ग्रंथों में अष्ट महास्थान भी कहते हैं। महत्वपूर्ण तथ्य है, नत्ती बौद्ध संघ सभा में स्थापित पाठ होता है। अनुसावन प्रस्ताव पाठ को कहते थे। उपसंपदा संघ संघ में प्रविष्ट होने को कहते थे। बौद्ध संघ का संगठन एक गणतंत्र प्रणाली पर आधारित था, तो ये याद रखिए। ये बौद्ध धर्म की संप्रदाय हो गए, ये बौद्ध धर्म की उपसंप्रदाय हो गए, हीनयान और महायान अन्य संप्रदाय। तो इसमें हीनयान में देखेंगे तो विभाषिक विभाषा शास्त्र पर आधारित और और सोता सौत्रांतिक, इसमें सूत पिटक पर आधारित। इसमें महायान में देखेंगे माध्यमिकवाद या शून्यवाद प्रवर्तक थे इसके नागार्जुन, विज्ञानवाद या योगाचार इसके प्रवर्तक मैत्रेयनाथ थे। और वज्रयान में छठी सदी में बंगाल व बिहार में कालचक्यान दसवीं सदी प्रवर्तक मंजूश्री, सहजयान बंगाल में। तो इन्हें भी याद रखिएगा, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये पितित्य सम समुत्पाद, पितित्य समुत्पाद ही बुद्ध के उपदेशों का सार एवं उनकी शिक्षाओं का आधार स्तंभ है। और पितित्य समुत्पाद का शाब्दिक अर्थ है पितित्य किसी वस्तु के होने पर, समुत्पाद किसी वस्तु अन्य वस्तु की उत्पत्ति। पितित्य समुत्पाद में ही अन्य सिद्धांत जैसे क्षणभंगुरवाद और नैरात्मवाद समाहित है। ये बौद्ध संगीतियां भी दी गई हैं, इन्हें भी याद रखिए, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। क्या कर लेता है, कई बार पूछ लेता है आपका, क्या पूछ लेता है, पूछ लेता है, क्वेश्चंस पूछ लेता है, ये बता रहा हूं, ठीक है। जैसे प्रथम संगीति हो गई, ये वर्ष हो गया जिस वर्ष में हुआ, स्थान हो गया, इसके संरक्षक हो गए, अध्यक्ष हो गए, और इस संगीति में क्या काम हुआ, एक कार्य हो गया। तो प्रथम संगीति आप देखेंगे चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई, ये राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में हुई थी और इसके संरक्षक थे अजातशत्रु, ये हर्यक वंश के थे। इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप, ठीक है। और बुद्ध के उपदेशों का दो पिटकों में संकलन हुआ था, विनय पिटक और सूत पिटक में। द्वितीय संगीति हुई तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में, और कालाशोक शिशुनाग वंश के संरक्षक थे। सावक मीर इसके सर्वकामी इसके अध्यक्ष थे। अनुशासन को लेकर मर्त भेद, बौद्ध संघ का विभाजन, स्थावीर और महासंधिक। तृतीय संगीति की बात करें तो दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुई पाटलिपुत्र में, और इसके संरक्षक थे अशोक मौर्य वंश के। मोगले पुत्र तिस्स इसके अध्यक्ष थे और अशोक इसके संरक्षक थे मौर्य वंश के, ठीक है। संघ भेद के विरुद्ध कठोर नियमों का प्रतिपादन तृतीय पिटक अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ था। चतुर्थ आप देखेंगे तो चतुर्थ आपकी लगभग ईसा की प्रथम शताब्दी में होती है, कश्मीर के कुंडल वन में कनिष्क के इसका संरक्षक था कुषाण वंश का। वसुमित्र और अश्वघोष इसके अध्यक्ष थे। बौद्ध धर्म का दो संप्रदाय में विभाजन हो गया था, हीनयान परंपरागत और महायान नवीन, ठीक है, तो ये भी याद रखिए। बौद्ध साहित्य की बात करें तो साहित्य पाली साहित्य, संस्कृत साहित्य और अन्य ग्रंथ, इसे त्रिपिटक कहा गया पाली साहित्य में। सूत पिटक बौद्ध के उपदेश, दीघ दीघ निकाय, मध्यम निकाय, संयुक्त निकाय, अगुंतर निकाय, खुद्दक निकाय। और विनय पिटक में आप देखेंगे तो संघ के नियम, पत्ती मुख, सूत विभंग, खंदक, परिवार पाठ, ठीक है। और अभिधम्म में पिटक में देखेंगे तो बौद्ध दर्शन।
फिर आप देखेंगे कि संस्कृत साहित्य, बौद्ध चरित, सौंदरानंद, सारीपुत्र प्रकरण, वज्र सूची, महावस्तु हीनयान, बुद्ध का जीवन वृत्त और विशुद्धि मग, अभिधम्म कोश, ये आपके संस्कृत साहित्य हो गए। तो इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। महायान ग्रंथ की अगर बात करें तो ललित विस्तार हो गया, सर साधर्म पुण्य रिक हो गया, सुखावती व्यू हो गया, कुरंड व्यू हो गया। अन्य ग्रंथ में देखें तो जातक कथाएं पाँच सौ उनचास बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं हैं, आठ कथाएं त्रिपिटकों का के भाव, निदान कथाएं, दीपवंश और महावंश, श्रीलंका का इतिहास, मिलिंद पन्हो, यूनानी राजा मिनांडर और बौद्ध भिक्षु नागसेन के बीच वार्तालाप। फिर आप देखेंगे हीनयान और महायान में क्या अंतर था, इन्हें भी देख लीजिए, क्योंकि आप देखते हैं कि बौद्ध धर्म भी दो शाखाओं में बट गया था, हीनयान और महायान में। सबसे पहले हीनयान के बारे में जान लीजिए। तो हीनयान में, हीनयान की मान्यता की थी कि सभी को अपनी मुक्ति का मार्ग स्वयं ढूंढना चाहिए होगा। अधिक से अधिक निर्माण के मार्ग में हम दूसरों के उदाहरण और उपदेश के द्वारा सहायता कर सकते हैं। हीनयान बौद्ध धर्म की ऐतिहासिकता में विश्वास करता है और रूढ़िवादी हीनयान संप्रदाय ने अरहत बोधिसत्व पद की प्राप्ति के लिए नौ चर्याओं और दस अनुशासनों का पालन आवश्यक बतलाया। हीनयानों, हीनयानियों के अनुसार संसार दुखमय है। हीनयान स्वयं की प्रयत्नों पर बल देता है। हीनयान मत का साहित्य पाली भाषा में है और हीनयान कोई तीर्थ नहीं मानते हैं। हीनयानी कोई तीर्थ नहीं मानते हैं। मूर्ति पूजक नहीं है ये लोग। बुद्ध को एक महापुरुष मानते हैं। ये क्या मानते हैं? और मांस खाना वर्जित है इनमें। लेकिन महा वहीं हम लोग महायान की बात करें तो महायान गुणों के हस्तांतरण में विश्वास करते हैं। महायान बौद्धिसत्व में विश्वास करते हैं। महायान धर्म में यह स्थापित किया गया है कि सभी लोगों को बोधिसत्व की प्राप्ति हो सकती है। महायान आशावादी दृष्टिकोण रखते हैं और उनके अनुसार सभी जीवन जीव निर्माण प्राप्त करेंगे। महायान बौद्ध के प्रति विश्वास और शक्ति पर बल देता है। और आप देखेंगे शक्ति पर क्या देता है, बल देता है। और इसमें आप लोगों को कुछ और पॉइंट दिए गए। इनका साहित्य संस्कृत भाषा में है। चार तीर्थ इनके हैं, लुम्बिनी, बोधगया, सारनाथ, कुशीनगर। बौद्ध की मूर्तियों की पूजा, बुद्ध को भगवान देवता माना गया, कोई प्रतिबंध नहीं है खाने में इनमें, ठीक है, वो कुछ भी खा सकते हैं। भारतीय संस्कृति को बौद्ध धर्म की देन मानते हैं। भारतीय दर्शन में तर्कशास्त्र की प्रगति बौद्ध धर्म के प्रभाव से हुई है। बौद्ध धर्म में शून्यवाद और विज्ञानवाद की जिन दार्शनिक पद्धतियों का उदय हुआ है उनका प्रभाव शंकराचार्य के दर्शन पड़ा और यही कारण है कि शंकराचार्य को कभी-कभी पिच्छन्न बौद्ध भी कह, कहा जाता है। बौद्ध धर्म की सर्वाधिक महत्वपूर्ण देन भारतीय कला एवं स्थापत्य के विकास में रही है। सांची, भरहुत, अमरावती के स्तूपों, और अशोक के शिला स्तंभों, काले की बौद्ध गुफाएं, अजंता, एलोरा, बाघ और बराबर की गुफाएं बौद्धकालीन स्थापत्य कला, चित्रकला की श्रेष्ठतम आदर्श हैं। गंधार शैली के अंतर्गत ही बौद्ध की सर्वाधिक बौद्ध मूर्तियों का निर्माण किया गया और संभवतः बौद्ध प्रथम बौद्ध मूर्ति मथुरा कला के अंतर्गत बनी थी। ये भी याद रखिए, कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है कि सांची का स्तूप किससे संबंधित है, तो आप सभी जानते हैं कि बुद्ध भगवान से संबंधित है आपके, किनसे? बुद्ध भगवान से आपके संबंधित है। और बुद्ध धर्म के पतन की अगर कारण की बात करें कि आखिर इस धर्म का पतन क्या क्यों हुआ, क्योंकि हर धर्म में आप देखिए कि उसका पतन होना स्वाभाविक सी बात होती है जब उसमें कुछ कमी आने लगती है। और आप भी जानते हैं कि जब जन्म है तो मरना भी क्लियर है, तो उसी तरह उत्थान है तो पतन भी जरूरी है। संघबद्ध बौद्ध धर्म अंततः लुप्त हो जाने के बावजूद भारत के इतिहास में अमिट छाप छोड़ गया और ईसा पूर्व छठी सदी में पूर्वोत्तर भारत की जनता के समक्ष जो समस्याएं थी उनके विरुद्ध बौद्ध धर्म ने प्रबल जागरूकता दिखाई। कुछ परिवर्तित रूपों में यह धर्म बंगाल और बिहार में ग्यारहवीं सदी तक रहा, किंतु उसके बाद सारे देश को देश से समाप्त हो गया। प्रारंभ में बौद्ध धर्म सुधार की भावना से प्रेरित था, परंतु काल क्रमेण वह उन्हीं कर्मकांडों कर्मकांडों के जाल में फंस गया जिसकी आरंभ में वह निंदा करता था। इसमें ब्राह्मण धर्म के कुछ कर्मकांडों को अपना लिया था और बौद्ध धर्म को चुनौती का मुकाबला करने के लिए ब्राह्मणों ने भी अपना धर्म सुधार किया। शंकराचार्य बौद्ध भिक्षु धीरे धीरे जनजीवन की मुख्य धारा से कटने लगे। उन्होंने पाली को छोड़कर उच्च वर्णों में प्रचलित संस्कृत भाषा को अपना लिया और सातवीं सदी में बौद्ध धर्म के अनेक संप्रदाय जैसे वज्रयान आदि ने जादू टोने का सहारा लिया। उत्पीड़क शासकों ने भी बौद्ध धर्म को हतोत्साहित करने का प्रयास किया। पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग, मिहिरकुल, शशांक। फिर मध्यकाल के आरंभ में शैव नारों और वैष्णव अलवारों ने बौद्ध तथा जैन का कड़ा विरोध किया। बिहारों में अपार संपत्ति के संचय से मुस्लिम आक्रमण को प्रोत्साहन किया और इस प्रकार लगभग आप देखेंगे बारहवीं सदी तक बौद्ध धर्म का भारत में लगभग अंत हो गया, परंतु भारत से बाहर श्रीलंका, चीन, दक्षिण पूर्व एशिया में यह अपना अस्तित्व आज भी बनाए हुए है। और आज भी आप देखिए कि बौद्ध धर्म आपको देखने को मिलेगा। हमारे देश में अब आप देखते हैं कि ना के बराबर देखने को मिलता है, और जब कोई कमी ही रही होगी तब आप देखते हैं कि धर्म का पतन हो गया, खत्म हो गया। तो ये था आप देखिए कि आपका जैन धर्म और महा जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात कर ली है। अब हम लोग बात करेंगे अगले टॉपिक में महाजनपदों का उदय देखेंगे। क्या देखेंगे? महाजनपदों का उदय देखेंगे। और याद रखिए बाकी धर्मों के बारे में हम लोगों ने एक ओवरव्यू लिया हुआ था, NCERT जब कवर कर रहे थे वहां भी हम लोगों ने देखा हुआ था। और अगर आप चाहें तो मैं कुछ यही पॉइंट आपको बता देता हूं बाकी धर्मों के बारे में कि इसके संस्थापक ये रहे हैं, इसके संस्थापक ये रहे हैं, क्योंकि आपको मुझे लगता है कि उनसे क्वेश्चंस पूछे तो जाते हैं, लेकिन सिविल सर्विस में आप देखेंगे कि कुछ इससे ही ज़्यादा क्वेश्चंस रहते हैं और बाकी बाकी से तो आप देखेंगे कम ही क्वेश्चंस आते हैं।
तो जैन धर्म, बौद्ध धर्म, फिर आप लोगों ने सुना होगा शैव धर्म। शैव धर्म आप लोगों ने सुना है? तो इसके बारे में याद रखें कि भगवान शिव की पूजा करने वालों को शैव और शिव से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहते हैं आप लोग। शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक साक्ष्य हड़प्पा सब संस्कृति के अवशेष से मिलता है हमें, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें बावन पुराण शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है बावन पुराण में, पाशुपत, कपालिक, कालामुख, लिंगायत। तो ये आपका शैव धर्म हो गया। फिर आप देखेंगे वैष्णव धर्म। वैष्णव धर्म के विषय में आप लोग जानकारी उपनिषदों से मिलती है। इसका विकास भगवत धर्म से हुआ है। नारायण के पूजक मूलतः पंच रात कहे जाते हैं। वैष्णव धर्म के प्रवर्तक कृष्ण थे, जो वैष्णव कबीले के थे और जिनका निवास स्थान मथुरा में था। तो इसमें ये भी याद रखिएगा। इस्लाम धर्म, इस्लाम में आप देखेंगे इस्लाम धर्म के संस्थापक हजरत मोहम्मद साहब थे और हजरत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का के में प्रमुख कुरैश कबीले में हुआ था। उनके पिता अब्दुल्ला और माता अमीना थी। उनका पालन पोषण उनके चाचा अबू तालिब ने किया था। और आप सभी जानते हैं कि मोहम्मद हजरत मोहम्मद साहब को 610 ईस्वी में ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी। और 24 सितंबर 622 में पैगंबर के मक्का से मदीना की यात्रा इस्लाम जगत में मुस्लिम संवत हिजरी संगत संवत के नाम से आप लोग जानते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। और इनकी हजरत मोहम्मद साहब की मृत्यु 8 जून 632 को हो गई थी। इन्हें आप देखेंगे मदीना में दफनाया गया। ईसाई धर्म, ईसाई धर्म के संस्थापक ईसा मसीह रहे और प्रमुख ग्रंथ बाइबल था। और ईसा मसीह तो आप देखते हैं कि जो डेट आप लोग देखते हैं ना, ईसा पूर्व ईसा ईस्वी, ये उन्हीं के एक तरह से जन्म पर पड़ी। उनकी जन्म को आप लोग जीरो मान लीजिए, उनके जन्म के पहले की तारीखों को ईसा पूर्व कह देते हैं और बाद की तारीखों को ईस्वी कह देते हैं। ठीक है, तो आप सभी जानते हैं ईसा मसीह का जन्म जेरूसलम के निकट बैथलेहम नामक स्थान पर हुआ था। ईसा के जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में हम लोग मनाते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। और ईसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह है क्रॉस, आप सभी को मालूम होगा। पारसी धर्म, आप सभी जानते हैं पारसी धर्म के पैगंबर जरथुष्ट्र ईरानी थे। इनके शिक्षाओं का संकलन जेंदावस्था नामक ग्रंथ में, जो पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है, और तो ये भी याद रखिएगा। इसी तरह के ये धर्म रहे हैं आपके। चलिए फिलहाल हम लोग महाजनपदों के बारे में अगली क्लास में बात करेंगे और उस पर भी विस्तार से बात करेंगे। और आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए, मजे करते रहिए। ठीक है, क्वेश्चंस हुई कोई तो आप लोग बताइएगा, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे।